करते हैं 22 question. Ravi cultivated mustard, a plant with bisexual flowers on his farm. Ravi अपने फार्म पर mustard प्लांट को कल्टीवेट कर रहा है। म-, mustard प्लांट जो कि सरसों राई ये होता है, और ये आपको पता है एक bisexual फ्लावर होता है जिसमें दोनों ही सेक्स, अ, ऑर्गन्स होते हैं, यानी कि स्टेमन भी होगा इसमें एंड पिस्टल भी होगा, दोनों ही ऑर्गन्स होते हैं, bisexual फ्लावर है। His plants were diseased due to a gene defect. अब उसके प्लांट्स में क्या हुआ, कोई ऐसा डिफेक्ट आ गया जीन्स का जिसकी वजह से उसमें कोई डिसीज लग गई, ठीक है। And therefore he reduced yield, uh, therefore had reduced yield, और उसकी वजह से क्या हुआ, यील्ड यानी प्रोडक्शन कम हो गया। अब भाई डिसीज लग गई है तो बहुत सारे प्लांट्स तो ख़राब हो गए, जब बहुत सारे प्लांट्स ख़राब हो जाएंगे तो ऑब्वियसली जो यील्ड है, जो प्रोडक्शन होगा वो कम हो जाएगा। Ravi removed the stamens. अब Ravi ने क्या किया कि जो mustard प्लांट है उसमें से उसने जो स्टेमन है ये इसको रिमूव कर दिया, स्टेमन को रिमूव कर दिया, ठीक है। और किस में से किया, डिसीज प्लांट में से। ये कहाँ से रिमूव किया, फ्रॉम डिसीज्ड प्लांट्स। जो डिसीज वाले प्लांट हैं उनमें से स्टेमन रिमूव कर दिया, राइट। ये क्या है आपका stamen. And also planted fresh disease free mustard plant. और उसने कुछ ऐसे disease free mustard plant लिए where he remove the pistil. उसमें उसने क्या किया, पिस्टल को रिमूव कर दिया। ये आपका जो पिस्टल होता है, ठीक है, उसने यहाँ से पिस्टल को रिमूव किया। किसमें से, दिस इज द पिस्टल। ये कहाँ से रिमूव, उसने जो डिसीज फ्री प्लांट है ये। अब जो डिसीज फ्री mustard प्लांट लिए वहाँ से उन्होंने क्या किया, पिस्टल को रिमूव कर दिया। किसने, Ravi ने। तो ये कौन सा प्लांट है आपका, डिसीज फ्री प्लांट, ठीक है। यहाँ से उसने क्या किया, पिस्टल को रिमूव किया है। अब यहाँ पर ये बात तो तुम्हें समझ में आ गई कि एक प्लांट जिसमें दोनों ऑर्गन्स थे, स्टेमन और पिस्टल, उसने एक में से स्टेमन रिमूव किया और एक में से पिस्टल रिमूव किया, यानी उसने प्लांट को क्या बना लिया, उसने प्लांट को बना लिया यूनिसेक्सुअल। एक मेल बन गया प्लांट, ठीक है, ये वाला डिसीज फ्री वाला मेल बन गया और ये वाला क्या बन गया आपका, फ्री, अ, फीमेल बन गया, ठीक है, जिसमें आपका डिसीज थी उसमें से स्टेमन रिमूव किया तो वो एक फीमेल प्लांट बन गया। तो ये एक फीमेल प्लांट बन गया। How will Ravi's strategy help in improving the yield of the mustard? तो देखो यदि प्लांट में दोनों हैं तो क्या होगा, यहाँ पर सेल्फ पॉलिनेशन होगा, ठीक है, सेल्फ पॉलिनेशन के चांसेस हैं ज़्यादा। और सेल्फ पॉलिनेशन के से क्या होगा कि यदि डिसीज़ है तो बार बार डिसीज़ होगी, लेकिन जब उसने प्लांट्स को यूनिसेक्सुअल बना लिया फिर इन दोनों में क्या होगा, क्रॉस पॉलिनेशन होगा। क्या होगा यहाँ पर, क्रॉस पॉलिनेशन। और क्रॉस पॉलिनेशन होने से क्या होगा, जो डिसीज़ के चांसेस हैं वो डिक्रीज हो जाएंगे और यील्ड क्या होगी, वो इम्प्रूव हो जाएगी, ठीक है। तो Ravi ने ऐसा क्यों किया, उसने क्रॉस पॉलिनेशन कराने के लिए फीमेल बनाया एक प्लांट को, एक मेल बनाया, और इससे क्या मिलेगा उसको, क्योंकि जब क्रॉस पॉलिनेशन होगा तो वेरिएशंस इंक्रीज करेंगे। क्या इंक्रीज करेंगे, वेरिएशन इंक्रीज करेंगे और वेरिएशन इंक्रीज करने से जो डिसीज़ के चांसेस हैं वो डिक्रीज करेंगे और उसकी वजह से क्या होगा, जो यील्ड है वो इम्प्रूव होगी। यील्ड क्या होगी, इम्प्रूव होगी और प्रोडक्शन बढ़ेगा। तो ये आपका आंसर है कि उसने ऐसा क्यों किया। उसने प्लांट को क्रॉस पॉलिनेशन कराने के लिए एक प्लांट को मेल बना दिया, एक को फीमेल बना दिया, जिससे वेरिएशंस ज़्यादा होंगी। जब भी वेरिएशंस ज़्यादा होते हैं तो डिसीज़ होने के चांसेस फिर कम हो जाएंगे, ठीक है, वो डिक्रीज हो जाएंगे और जो यील्ड है वो इम्प्रूव हो जाएगी और यील्ड में प्रोडक्शन बढ़ भी जाएगा। तो इस तरह से आप इसका आंसर लिखोगे, ठीक है। जो आपका मार्किंग स्कीम है उसमें भी सेम यही दिया है कि वेरिएशन इंक्रीज़ करने के लिए उसने क्रॉस पॉलिनेशन करने के लिए ऐसा किया जिससे डिसीज़ कम हो जाएगी और यील्ड बढ़ जाएगी। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.